एक OTT platform ने सभी हदें पार कर दी। एक पुरुष है घर में जिसका व्यभिचार उसकी दादी से है, उसकी सौतेली माँ से है, उसकी भाभी से है, उसकी चचेरी बहन से है और सीन के साथ है। मैं मानता हूँ ये देशद्रोही प्रवृत्ति है, ये रेप को बढ़ावा देने वाली प्रवृत्ति है। ये जो आठ साल के और दस साल के लड़के ने रेप किया, वैसे ही किया उन्होंने, फ़ोन लेके आया, मालूम कि इसका फ़ोन ले लिया उन्होंने और उस पर देख देख के रेप किया पाँच साल की लड़की पे। लोगों के मन में बात पहले से थी, लोग डरे हुए, माँ बाप डरे हुए, बच्चों का क्या होगा कि इसमें कोई नहीं बचेगा, बच्चों के फ़ोन पे आ रहा है, इसमें ना हिंदू बचेगा ना मुसलमान बचेगा। भारत जाना जाता है अपनी संस्कृति के लिए।
राइट।
तो मैं मानता हूं कि संस्कृति बचेगी तो देश बचेगा।
देश बचेगा और संस्कृति नहीं रहेगी, हमारा देश भी नहीं बचेगा, हमारी पहचान भी नहीं बचेगी। नमस्कार, capital TV में आपका स्वागत है। हम लोग पिछले एक सालों से एक मुहिम के साथ जुड़े हुए हैं जिसका नाम है सेव कल्चर सेव भारत, और इस पूरे मुहिम को लीड कर रहे हैं देश के जाने माने इतिहासकार, पत्रकार और social and political commentator Uday Mahurkar साहब। अब इस मुहिम का असर यह हुआ कि 18 ऐसे ऐप्स जो एंटरटेनमेंट के नाम पर पोर्नोग्राफी को परोस रहे थे, उसको सरकार ने बैन कर दिया। हम लोगों ने उदय जी से पहले भी बातचीत की, जब इसकी शुरुआत हुई, किस तरह से ये कारवां आगे बढ़ेगा, तो कई सारी चीजें इस मुहिम के साथ जुड़ती चली जा रही हैं। लीगल फ्रंट पे, सोशल फ्रंट पे, अवेयरनेस के लेवल पे, सरकार के रिकॉग्निशन के स्तर पे कई सारी चीजें हैं। लेकिन आज उस कमाल के बारे में बात करेंगे कि एक साल की अवधि में इतने बड़े-बड़े जायंट्स, ये पोर्नोग्राफी का संचार करने वाले लोग हिंदुस्तान में जो फैले हुए हैं, ये छोटे-मोटे लोग नहीं हैं। खरबपतियों का पूरा बैकअप इनके पीछे होता है और उनसे युद्ध लड़ना और उनको परास्त करना ये वाकई काबिल तारीफ है। तो स्वागत करते हैं Uday Mahurkar जी का, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
एक साल में आपने कमाल कर दिया। कोई सोच नहीं सकता कि आज के इस डिजिटल युग में जहां बहुत सारी चीजें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन से लेके कला की आजादी और पता नहीं इस तरह के लोग जो कैमोफ्लेज करके पोर्नोग्राफी डाल रहे थे, उसको तो आपने चारों खाने चित कर दिया। अट्ठारह अट्ठारह ऐप जो है बैन कर दिए गए।
अठारह ऐप और सत्तावन सोशल मीडिया हैंडल बैन हुए हैं। देखिए, शुरुआत है और सफलता का कारण मैं नहीं हूँ, सफलता का कारण लोग हैं।
हाँ,
लोगों के मन में जो था उसको मैंने छुआ एक साल पहले। देखिए, परिस्थिति गंभीर है। हम बात कर रहे हैं हम विश्वगुरु बनेंगे, हम बात कर रहे हैं कि हम दो हज़ार सैंतालीस में महान देश बनेंगे, लेकिन ओटीटी, सोशल मीडिया, फिल्म और पोर्नोग्राफी के माध्यम से जो नग्नता आ रही है, जो विभत्स कंटेंट आ रहा है, उससे समाज बिगड़ रहा है। रेप के केस देखो आप, रोज रेप होते हैं और ज़्यादातर रेप के अंदर पुलिस के इन्वेस्टिगेशन में इसका रिपोर्टिंग नहीं होता, ये निकलता है कि ये फ़ोन पे उन्होंने देखा, उससे वो प्रेरित हुए। तीन घटना मैं आपको बताता हूँ। अभी 25 दिन पहले एक 19 साल के लड़के ने अपनी छोटी बहन पे रेप किया, उसको मार दिया।
माय गॉड।
उसके 5 या 10 दिन के बाद एक 10 साल का लड़का, 8 साल का लड़का, इन्होंने 5 साल की लड़की पे बलात्कार किया। गए साल एक प्रिंसिपल ने, स्कूल के प्रिंसिपल ने अपनी 6 विद्या-, विद्यार्थिनियों पे बलात्कार किया एक साल के दौरान। तीनों का जवाब एक ही था कि हमारे फोन पे हमने ये सब विभत्स देखा, उससे हम प्रेरित हुए। अब विभत्स क्या आता है? सिंपल पोर्नोग्राफी नहीं है, ये समाज का पूरा ताना बाना तोड़ने का पूरा एक तरीके से एक, एक एजेंडा है, कॉन्स्पिरेसी है।
एक एजेंडा है, राइट।
ससुर बहू का व्यभिचार, शिक्षक विद्यार्थी का व्यभिचार, देवर भाभी का व्यभिचार, एक, एक, अ, OTT platform ने सभी हदें पार कर दी, जिसमें एक पुरुष है घर में जिसका व्यभिचार उसकी दादी से है, उसकी सौतेली माँ से है, उसकी भाभी से, उसकी चचेरी बहन से और सीन के साथ है। मैं मानता हूं ये देशद्रोही प्रवृत्ति है, ये रेप को बढ़ावा देने वाली प्रवृत्ति है। लोगों के मन में बात पहले से थी, लोग डरे हुए, माँ बाप डरे हुए, बच्चों का क्या होगा।
बच्चे तो आजकल फोन के पीछे लगे हुए रहते हैं, आप फोन छीन लीजिए तो घर में हंगामा हो जाता है।
ये जो 8 साल के और 10 साल के लड़के ने रेप किया, वैसे ही किया उन्होंने, फोन लेके आए, मालूम कि इसका फोन ले लिया उन्होंने और उस पर देख देख के रेप किया 5 साल की लड़की पे। तो आप देखो, आज भी देखो, आप कल देखो, रोज रेप के केस है, समझे ना आप।
रोज,
तो ये देश का सबसे बड़ी समस्या है। ये मेरा प्रश्न ये है कि हमने दो हज़ार सैंतालीस का लक्ष्य रखा है कि हम महान देश बनेंगे। कोई के मन में शंका नहीं है कि हम दो हज़ार सैंतीस में ही महान देश बन जाएंगे, हम आर्थिक महासत्ता होंगे, सैनिकी महासत्ता होंगे, हम वैज्ञानिक महासत्ता होंगे, पर क्या हम सांस्कृतिक रूप से कंगाल देश होंगे? ये प्रश्न हमारे सामने है। क्या हमें अमेरिका बनना है?
जो सब में दुनिया का सब में समर्थ्य, सामर्थ्य वाला राष्ट्र है आज, जहाँ तक इन तीनों चीज़ों का सवाल है, सैनिक सत्ता का, वैज्ञानिक, वैज्ञानिक सत्ता का, आर्थिक सत्ता का, लेकिन सोसाइटी टूटी हुई रहा। हर महीने वहाँ फायरिंग होता है। बावन स्टेट है वहाँ पे, मेरे ख्याल से पचास या बावन स्टेट हैं, हर महीने वहाँ फायरिंग होता है।
कोई किसी को मार दे रहा है, किसी को।
नहीं, वो सब देखिए, अभी नई एक स्टडी आई है पोर्नोग्राफी की कि लोग पागल बनने के, पागल बनने के केस में खूब बढ़ोतरी होगी अभी दस, सात, सात आठ साल के अंदर, दस साल के अंदर। पॉर्न देख देख के लोग खत्म हो गए हैं।
लेकिन मुझे एक बात बताइए, ये तो पॉर्न तो एक लीगली भी वो सस्टेनेबल नहीं है, लेकिन मुझे लग रहा है कि there are other players also, like people who are making these TV serials and all, जो उस तरह की चीज़ों को, उस विभत्सता को और समाज में जो रिश्ते हैं, पारिवारिक रिश्ते, चाहे वो देवर भाभी का हो, ससुर का हो, टीचर का हो, भाई का हो, बहन का हो, they are trying to normalise it कि उनके बीच में भी इस तरह के जो संबंध हो सकते हैं जो प्रेमी प्रेमिका के बीच होता है। ये इस तरह के टीवी सीरियल्स लगातार, आप ये देखिए कि कोई टीवी सीरियल चल रहा है, चार चार पाँच पाँच छः छः डिवोर्स, शादी, फिर ये फिर वो, ये इस तरीके से आप करते क्या है कि आप, क्योंकि उसका रीच जो है किसी भी न्यूज़ चैनल वगैरह से कहीं ज़्यादा है, घर घर में लोग देखते हैं उसको, और वो उस तरह के रिश्ते को नॉर्मलाइज करने का काम करता है। और ये जो दानव लोग बैठे हुए हैं जो पोर्नोग्राफी बनाते हैं, उसी तरह के रिश्ते को फिर वो सीन में कन्वर्ट कर देते हैं।
बिल्कुल।
तो ये जो मुहिम है, क्या आगे चल के इस तरह के जो टीवी सीरियल्स हैं उसके ऊपर भी कुछ कार्रवाई की मांग करेगा?
बिल, बिल, बिल्कुल। हाँ, ये हम, ये पूरा जो एक कॉन्स्पिरेसी है उसको हम खत्म, खत्म करना चाहते हैं। कॉन्स्पिरेसी क्या है? पैसे डालो, विभत्स परोसो और पैसा कमाओ, लोलुपता वाला परोसो, पैसा कमाओ। तो वो भी हमारे दायरे में है। जब समाज का ताना बाना तोड़ने की बात कर रहे हैं तो उसमें ये बात आ गई जो आप बता रहे हैं पूरा। मतलब देखिए कि भारत किस चीज़ के लिए जाना जाता है।
हम जाने जाते हैं अपने संस्कृति के लिए,
कल, कल मैं, कल मैं, कल मैं भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष श्री जेपी नड्डा जी से मिला, बड़ा आनंद हुआ मिलके मुझे। उन्होंने भी यही बात कही कि भारत किसके लिए जाना जाता है? भारत जाना, जाना जाता है अपनी संस्कृति के लिए,
राइट, वही हमारी पहचान है
हमारी परिवार वाली पूरी पूरी जो व्यवस्था है उसके लिए।
उसके लिए।
इसको, ये इसको तोड़ने का प्रयास है। मैं मानता हूं कि ये देश की सब में गंभीर समस्या है।
और save culture save Bharat foundation, साथ में हमारे साथ जेम्स ऑफ बॉलीवुड जुड़े हुए हैं, स्वच्छ साइबर भारत है, अच्छे अच्छे लोग हमने जुड़े हमारे साथ में।
आप ये समझिए, आप
हमारा निर्धार है कि हम इसको, ये जो असुरी ताकत है, इसको हम परास्त करके ही रहेंगे।
आपको मैं एक बात बताऊं कि ये जो आपने लड़ाई छेड़ी है, इसके तार तो सीधे बॉलीवुड में जाकर के जुड़ते हैं, क्योंकि ये सारे जो ऐप वाले हैं, ये सारे लोग somehow they are connected to Bollywood. ये बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स, बड़े बड़े नाम, बड़े बड़े लोग। अभी देखिए एक एक्ट्रेस के पति गए अंदर, कितना बड़ा कांड वो कर रहे थे। वो बेसिकली वो उस तरह के ऐप्स को चलवा रहे थे। हिंदुस्तान में बैन किया, लंदन चले गए, लंदन बैन किया, लंदन से फिर वो बैंकॉक से ऑपरेट कर रहा है। ये एक बहुत बड़ा नेक्सस है। जन जागृति इसका पहला पड़ाव है। जनता जागेगी तभी सरकार जो है हिलती डुलती है। उसके लिए क्या स्ट्रेटजी है?
आ, मैं आपका इस जवाब प्रश्न का उत्तर दूं उसके पहले एक बात क्लियर करना चाहूँगा। बॉलीवुड का पूरा सपोर्ट है इसके अंदर, कई लोग बॉलीवुड के लोग पीछे से सपोर्ट कर रहे हैं, कोई शंका नहीं है इसके अंदर। अभी मैंने एक ट्वीट किया थोड़े दिन पहले, और रणवीर सिंह, इन्होंने जॉनी सिंस नाम का एक बहुत बड़ा पॉर्न स्टार है अमेरिका का, उसके साथ एक बड़ी गंदी ऐड की,
हम्म, बड़ा कंट्रोवर्शियल, हाँ, बहुत कंट्रोवर्शियल था।
सेक्स सेक्स पिल की ऐड थी वो। हाँ ठीक है, उनको न्योता था अंबानी परिवार के जलसे में जामनगर में, तो मैंने ट्वीट किया था कि सभ्य समाज की ये जवाबदारी है कि पॉर्न कल्चर को बढ़ावा न दे। मुझे बहुत आनंद होता अगर मुकेश अंबानी परिवार इस ऐड के बाद रणवीर सिंह को दिया हुआ न्योता वापस खींचता या न, न बुलाता। आप समझे? जॉनी सिंस का आप उसका अगर मैंने उसमें उसका Twitter हैंडल नहीं, Twitter हैंडल डाल था तो बवाल मच जाता, वो तो कपड़े पहनता ही नहीं है जॉनी सिंस, आप समझे? तो जो बॉलीवुड है, बॉलीवुड से जुड़े हुए जो लोग हैं, जो देश में एक तरीके से रोल मॉडल हैं, उनको भी इस बात का ख्याल करना चाहिए। शायद उनको ना मालूम हो कुछ चीजें, लेकिन उनको ख्याल करना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं। हमारे इसमें देखो, इसमें इसका समय बड़ा खतरा ये है कि इसमें कोई नहीं बचेगा। बच्चे को, बच्चे के, बच्चों के फोन पे आ रहा है, इसमें ना हिंदू बचेगा, ना मुसलमान बचेगा, ना क्रिश्चियन बचेगा, ना दलित बचेगा, ना ब्राह्मण बचेगा, ना उद्योगपति बचेगा, ना कारीगर बचेगा, इसमें कोई बचेगा नहीं।
न गरीब बचेगा न...
तो ये बहुत गंभीर समस्या है देश की। इसमें हमने इसमें हमने दो वर्टिकल बनाए हैं।
अब मुझे मुझे एक बात बताइए। हाँ,
एक तो है हम कैसे लड़ाई लड़ेंगे, जैसे कि उल्लू ऐप है, वो भी एक
राइट,
अ, 160 करोड़ का आईपीओ लेके आ रहा है, जो उसने सेबी को जो, जो क्लेम किया है सेबी के सामने, उसमें ये बताया ही नहीं कि मैं इस टाइप का परोसता हूं। तो हमने उल्लू ऐप के सामने सेबी चेयरमैन जो हैं श्रीमती माधवी पुरी बुच, उनको एक लेटर लिखा है कि भाई इस आईपीओ को रोका जाए। उसमें सब हम टेक्निकल कारण हमने बताए। दूसरा, हमने एक बड़ा काम किया है, जो ओटीटी का सेल्फ मैकेनिज्म है, सेल्फ कंट्रोल मैकेनिज्म जो है, ग्रीवेंस वाला एक उसमें एक, उसके जज हैं ए के सिकरी साहब, सुप्रीम कोर्ट के जज हैं।
राइट, राइट,
मैं मानता हूं कि उनके, आ, आंखों तले कई चीज़ें जैसे, कई चीज़ें ऐसी हो रही है जो नहीं होनी चाहिए। उनको भी हमने 2 महीने पहले लेटर लिखा था, हमको कहा था कि हमने उनको तीन, उसमें तीन हमने फुटेज वो किए थे, बिल्कुल पोर्नोग्राफी वाले थे, है ना। एक तो बिल्कुल पोर्नोग्राफी वाला था, दूसरा इस टाइप का था, पड़ोसन के साथ में सेक्स, इस टाइप का। तो हमने उनको लिखा कि भाई क्या आपको ये परिस्थिति चाहिए देश के अंदर आगे जाके कि एक व्यक्ति अपनी भाभी पे गलत नजर कर, गल, गलत नजर डालना शुरू कर दे। हमने राम की प्रतिष्ठा की है अयोध्या में, हमें राम की मर्यादा की प्रतिष्ठा करनी है। हमने उसमें उनको 10 दिन दिए थे कि 10 दिन में आप हमें जवाब दीजिए। उनको, उनको पूरी टीम को, उनकी टीम के अंदर मणिरत्नम जो है डायरेक्टर, उनकी धर्मपत्नी भी है, और हमने कहा कि आप 10 दिन में जवाब दीजिए या तो फिर आप, आप, आप कहिए कि हमसे नहीं हो रहा, आप राजीनामा दे दीजिए।
राइट।
आज 2 महीने हो गए, उनका कोई जवाब नहीं है। आज 2 महीने हो चुके। मैंने उस लेटर को पब्लिक नहीं किया है, लेकिन मैं सोचता हूँ कि पब्लिक कर दूं, क्योंकि 2 महीने रास्ता देखा मैंने, 2.5 महीने कोई जवाब भी नहीं है। मतलब इतना बड़ा, इतनी बड़ी समस्या है देश की, पूरा देश के कैरेक्टर और कल्चर के सामने एक तरीके से एक, अ, एक वॉर डिक्लेयर किया हुआ है इन लोगों ने। ऐसे मुद्दे के ऊपर 2 महीने से मुझे कोई जवाब नहीं है। तो ये लड़ाई इस साइड पे हम लड़ रहे हैं, अवेयरनेस, अ, अ, लीगली लेटर लिखना, कोर्ट में जाना, हम कोर्ट में भी जाएंगे अब। और दूसरा हमारा जो फ्रंट है वो है अवेयरनेस का, और जो लोग ऑलरेडी काम कर रहे हैं उनको प्रोत्साहन देने का। उसमें मुझे बड़ा आनंद,
अभी आपने, आपने बहुत सारे लोगों को प्राइज भी दिलवाया।
वो हमने एक कार्यक्रम किया था, अ, माननीय, अ, योगी आदित्यनाथ जी के अध्यक्षता में यहाँ पे किया था, अ, ग्रेटर नोएडा में, उसमें सुमित्रा महाजन भी आई थी।
हाँ,
जब मैंने ये बात गुजरात के हमारे मुख्यमंत्री हैं श्री भूपेंद्र पटेल, भूपेंद्र भाई को जब मैंने ये बात की तो उन्होंने कहा ये तो हमारा ही काम है। उन्होंने उसको उठा लिया, हम गुजरात सांस्कृतिक योद्धा पुरस्कार देंगे, पैसा सरकार देगी, आप, आपको हमारे साथ जुड़ना है।
वेरी गुड।
तो हमने 8 लोगों को पुरस्कार दिया। अभी मैंने हमेशा कहा है कि जो देशभक्ति है, पेट्रियोटिज्म है उसको लेके जो मुद्दे हैं उसमें गुजरात ज़्यादातर अग्रसर होता है। ये एक और मौका है इस बात को जान लेने का कि गुजरात ने इसको उठाया और वहाँ पे हमने आठ लोगों को पुरस्कार दिए, अभी एक एक लाख रुपए सरकार ने दिए।
वेरी गुड,
अहमदाबाद का कार्यक्रम था, अब हम बड़ौदा में करेंगे, हम सूरत में करेंगे, हम राजकोट में करेंगे। उनका कहना है कि आप अपन जो राशि एक लाख की राशि देते हैं एक व्यक्ति को, उसको हम घटा देंगे, लेकिन हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी करेंगे, उससे भी ज़्यादा जाके।
बहुत बढ़िया,
मैं तो उनको एक संतुल्य व्यक्ति कहूँगा। ये मुद्दा जो है सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है युवाओं को। तो भूपेंद्र भाई से कहा मैंने कि हमें एक गुजरात सांस्कृतिक वक्तृत्व स्पर्धा का आयोजन करना चाहिए, कॉलेज स्टूडेंट्स को इन्वॉल्व करके, यूनिवर्सिटी लेवल तक।
इन्वॉल्व करके,
तो उन्होंने उन्होंने अनुमति दी और Gujarat higher education department, NSS ने मिलके और save culture save Bharat foundation ने मिलके एक बड़ी वक्तृत्व स्पर्धा का आयोजन किया, जिसमें 600 कॉलेजों ने भाग लिया और 5500 विद्यार्थियों ने भाग लिया।
माय गॉड,
उसमें मुसलमान भी थे। उसमें मैं जो मुसलमानों के मुँह से देशभक्ति के स्पीच सुने, मैं दंग रह गया। तो 33 लोग उसमें इलेक्ट होके आए। फर्स्ट प्राइज था एक लाख, सेकंड प्राइज था सेवेंटी वन थाउजेंड, थर्ड प्राइज था इक्यावन हजार। पर तैंतीस जो ऊपर आए, उनकी जो मैंने मैं बैठा स्पर्धा में, तो मैंने देखा कि उन्नीस बीस का ही डिफरेंस है, वो प्राइज तीन लोगों को मिलेगा। तो मैं फिर से दरखास्त की भूपेंद्र भाई पटेल से कि हमें कॉन्सोलेशन प्राइज देना चाहिए। ठीक है, दस दस हजार रुपये कॉन्सोलेशन प्राइज दिया।
वेरी नाइस।
बोलते काम सरकार का ही है, ऐसा कहते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा मॉडल है। इस मॉडल को हम दूसरे स्टेट्स में ले जाएंगे। सांस्कृतिक योद्धा पुरस्कार, जो भी जैसे एमपी है तो मध्य प्रदेश सांस्कृतिक योद्धा पुरस्कार, राजस्थान है राजस्थान सांस्कृतिक योद्धा पुरस्कार। तो ये प्रपोजल मैं लेके जाऊंगा, वहां के मुख्यमंत्री हैं उनके पास। छत्तीसगढ़ जाऊंगा, कोई दूसरी पार्टी की अगर सरकार आने को तैयार है सामने से तो भी हम तैयार हैं। ये देश का मुद्दा है ये
ये तो देश का मुद्दा, पार्टी से राजनीति से कोई लेना देना नहीं है इसमें।
जी। तो ये बहुत बड़ी लड़ाई है। सरकार इसके अंदर अब काफ़ी कुछ कर रही है। गुजरात ने माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की विजन को के अनुरूप एक स्टेप लिया है, हमारे साथ हाथ मिलाया है इस मुद्दे पे।
तो ये जो लड़ाई है ये अनेक आ, ये छूती है हर एक व्यक्ति को और हर एक क्षेत्र को। इसमें जो रोल है उससे सरकार का नहीं है, युवा का रोल है, माँ का रोल है। मैं देखता हूँ कि जो हमारी बहनें हैं, माताएं हैं, मैं कभी-कभी मुझे लगता है कि ये प-, पचपन साल की, अ, बहन मेरे पाँव क्यों छू रही है? उसको लगता है कि ये व्यक्ति जो मेरे मन में एक डर है, जो मेरे मन में एक बात छुपी हुई है, उसको व्यक्त कर रहा है। सबके घर में, सबके मन में ही डर है,
सबके घर में डर है और सबके मन में भी डर है, और इसका सीधा-सीधा असर आने वाले जनरेशन के ऊपर पड़ेगा।
बिल्कुल।
इसको लेकर के पूरे देश को, सरकार को, समाज को, संतों को, मौलवी को, मौलाना को, सबको इसके ऊपर चिंता करनी पड़ेगी और एक्शन भी लेना पड़ेगा।
मुझे, मैं जब गए साल माननीय मोहन जी भागवत जी से मिला, आरएसएस के सरसंघ चालक जी, उन्होंने मुझे कहा कि आप सभी, सभी धर्म के लोगों को टच करना, आप इसमें मुसलमानों के पास भी जाना, आप क्रिश्चियन के पास भी जाना, कि सब इससे प्रभावित है। लेकिन इसका जो हमने तोड़ निकाला है थोड़ा कठोर है, वो आपको समझाना चाहूँगा मैं, क्योंकि हमें सॉल्यूशन की बात करनी है और सरकार का इसमें अहम रोल है, बा-, बाकी का भी रोल है, तो सरकार का अहम रोल है।
हाँ,
देखिए, मिडिल ईस्ट की कंट्रीज़ हैं, साउथ कोरिया है, सिंगापुर है, वहाँ पे इस पर काफ़ी कंट्रोल है।
क्योंकि बहुत ही कड़ाई के साथ पनिशमेंट दिया जाता है।
बिल्कुल। तो हमने इसके लिए एक नया एक रास्ता चुना है। हमने कहा है कि एक लॉ ऑफ एथिक्स कोड का गठन हो, लॉ ऑफ एथिक्स कोड जो मर्यादा तय करे हर एक ऑडियो विजुअल फिल्म के अंदर सीन की, थीम की, कपड़ों की और भाषा की। और अपने प्रियम्बल में यह कहे कि जो नुकसान विदेशी आक्रमणकारियों ने नहीं किया भारत और भारत की संस्कृति को, उससे भी ज्यादा नुकसान आप लोग कर रहे हो इस, इस टाइप का विभत्स, विभत्स परोस के। और जैसे कि अमेरिका के अंदर ड्रग पेडलिंग जो है वो एक देशद्रोही प्रवृत्ति है, तीस तीस पचास पचास साल की सजा होती है उसमें। हमने इसमें कहा है कि अगर producer, director, actor, actress, photographer, story writer, broadcaster और डिस्ट्रीब्यूटर कुछ धाराओं का उल्लंघन करता है इस कायदे का, लॉ ऑफ एथिक्स कोड का, तो उस पर मुकदमा चलेगा रेप को बढ़ावा देने का और देशद्रोही प्रवृत्ति करने का। चार महीने में समरी ट्रायल होगी, दस से बीस साल की सजा होगी, आ, तीन साल तक बेल नहीं मिलेगी।
बर्डन ऑफ प्रूफ जो 498 ए के अंदर आरोपी पे तो ऐसा आरोपी पे होगा, और जो सामग्री मार्केट में डाली है वो भी उनको विड्रॉ करनी पड़ेगी, वरना वो जेल में जाएंगे। ये हमारा एक अहम डिमांड है, बहुत कठोर है, लेकिन मैं मानता हूं कि अगर हमें महान देश बनना है तो हमें इसको करना ही होगा। लेकिन हमने एक वैकल्पिक व्यवस्था भी की भी बात की है। हमने ये कहा है कि जब तक ये कानून नहीं बनता, एक जॉइंट कंटेंट कंट्रोल अथॉरिटी बने, जिसका काम ही ये है कि वो इस टाइप का विभत्स परवर्टेड कंटेंट को रोके। इसका काम ही ये होगा सभी ऑडियो विजुअल प्लेटफॉर्म के लिए, वो OTT हो, सोशल मीडिया हो, वो
या टेलीविजन चैनल भी हो, क्यों ना हो, टीवी सीरियल्स क्यों ना हो,
चैनल भी हो, हाँ बिल्कुल, उसका यही काम होगा। परवर्टेड कंटेंट नाम है इसका, विभत्स। इसमें क्या आते हैं ये लोग, कई लोग जो सीरियल वाले होते हैं वो सेक्स के सीन नहीं दिखाते,
लेकिन वो डैमेज उतना ही करते हैं
उतना ही करते, ठीक है। तो ये एक व्यवस्था हमने कही है कि एक जॉइंट कंटेंट कंट्रोल अथॉरिटी बने। दूसरा हमने ये कहा है कि आईटी एक्ट में अमेंडमेंट हो और इस टाइप का जो मटेरियल है उसको एक ग्रुप में डाल दिया जाएगा और उस ग्रुप की जो एक्सेसिबिलिटी है उसको फिंगरप्रिंट और आधार कार्ड से जोड़ दी जाए। अगर फोन पे भी आपको एक्सेस करना है तो आपको फिंगरप्रिंट लगाना पड़ेगा और आधार कार्ड को दिखाना पड़ेगा।
कि भाई आपको बताना पड़ेगा कि भाई फला आदमी देख रहा है।
हाँ, उसमें क्या कि लोग छुप के देखते हैं ये सब, बड़े भी छुप के देखते हैं और छोटे भी छुप के देखते हैं। और मैंने एक, एक आईटी के हमारे एक्सपर्ट हैं, उनसे बात की, उन्होंने बड़ा अच्छा सुझाव दिया कि ऐसा भी अपन कर सकते हैं कि जिस वेबसाइट को एक्सेस कर रहा है व्यक्ति उसको ही मैसेज आ जाए कि आपने अभी हमारी वेबसाइट को एक्सेस किया। ये हमारी वैकल्पिक व्यवस्था है दो। लेकिन मूल हमारा जो डिमांड है वो ये है लॉ ऑफ एथिक्स कोड। और देखिए ये एक असुरी तत्व है, ये एक असुरी तत्व है। हमें इसको, जैसे हम असुर के सामने लड़ते थे पहले, हमारे देवता, उस रूप में देखना पड़ेगा। असुरी तत्व के रूप में हम देखेंगे और हमें ये सोचना पड़ेगा कि ये विमेन राइट्स का हनन कर रहा है, चाइल्ड राइट्स का हनन कर रहा है, बच्चों पे रेप हो रहे हैं तीन तीन छः छः साल के बच्चों पे, बच्चियों पे, तो उस रूप में हमें देखना पड़ेगा। देखिए भारत महान देश बनने की कगार पे है। जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो काम किया है, मैं नहीं मानता कि पूरी दुनिया में एक व्यक्ति ने इतना बड़ा काम किया हो, क्योंकि मैंने दो किताबें लिखी हैं उनकी राज्य शासन पे, गवर्नेंस पे, सेंटर स्टेज और मार्चिंग विद ए बिलियन, ऐसी दो किताबें लिखी हैं मैंने। मैं ऐसा मानता हूं कि आज जो उन्होंने जो करप्शन था, वेस्टफुल एक्सपेंडिचर था, उसको जो प्लग किया है पाइपलाइन को, जिसमें से सब पैसा नीचे बह रहा था, उसके वजह से भारत कम से कम तीन से चार लाख करोड़ रुपए साल के बचा रहा है।
राइट,
इसके लिए मैं कहता हूं, कई लोग मुझे कहते हैं कि इससे तो बड़ा नुकसान होगा अगर इन पे बैन लगा दिया तो। तो मैं मानता हूं कि संस्कृति बचेगी तो देश बचेगा,
देश बचेगा और संस्कृति नहीं रहेगी, हमारा देश भी नहीं बचेगा, हमारी पहचान भी नहीं बचेगी।
पहचान। और हमारी पहचान क्या है? कल वही कोई नड्डा जी ने कल मुझे जो समझाया, मेरी बात है उनका, हमारी पहचान क्या है? हमारी पहचान है हमारी, हमारी परिवार व्यवस्था, हमारी संस्कृति, यही हमारी पहचान है।
राइट,
दूसरा कि इवन वेस्टर्न कंट्रीज में भी इसका डर बैठ गया है। अभी अभी, ऋषि सुनाक जी ने, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री जी ने, उन्होंने अभी कहा कि 16 साल के बच्चों, जो 16 साल के बच्चे हैं उस उम्र तक सोशल मीडिया बैन होना चाहिए, उस सोशल मीडिया न देख सकें ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए। ट्रंप भी ऐसी बात कर रहे हैं अब अमेरिका के अंदर, जर्मनी में भी बात चल रही है। तो मैं मानता हूं जैसे भारत ने हर चीज़ में एक लीड ली, जैसे कि क्लाइमेट चेंज है, क्लाइमेट चेंज में भारत ने लीड ली है। भारत ने कहा है कि हम 2070 तक carbon foot, carbon footprint free nation होंगे।
और इसलिए मानवता को मानवीय रखने के लिए भारत को कोई न कोई।
हाँ देखिए, भारत अगर, भारत अगर विश्वगुरु नहीं बनता है तो मानव जाति का ध्वंस है, आप समझो।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने डिटेल में इतनी सारी चीज़ें की और आपको बहुत बहुत बधाई कि आपकी मेहनत, आपकी मुहिम जो है वो अब रंग ला रही है। डिस्ट्रिक्ट स्तर पे लोगों को आप जोड़ भी रहे हैं, लोगों तक बातें पहुंच भी रही है, प्रोत्साहन भी दिया जा रहा है और सबसे बड़ी चीज़ कि आपकी इस मुहिम से सरकार भी अब बिल्कुल समर्थन में आकर के इस तरह के दानवों के ऊपर कार्रवाई कर रही है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।